Hello friends, welcome to Mahendra Guru, the official YouTube channel of Mahendra Guru dot com. और आज आप मेरे साथ देख रहे हैं एक ऐसा टॉपिक जो हमारी कैलकुलेशंस को कहीं ना कहीं बढ़ाएगा और हमें आज बताएगा ये टॉपिक कि कैसे हम किसी भी परफेक्ट स्क्वायर का Square Root तीन सेकंड में फाइंड आउट करें। जी हाँ, और टॉपिक का नाम है square root of perfect square in three second. हमको तीन सेकंड में किसी भी परफेक्ट स्क्वायर का Square Root फाइंड आउट करना है। बिल्कुल देखिए, इस तरह की वीडियोस, अनलिमिटेड वीडियोस हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं इस प्लेटफॉर्म में जिसका नाम है Mahendra Guru. तो आ, अगर आप हमारे यूट्यूब सब्सक्राइबर नहीं है तो आपको एक बटन यहां पर दिखाई दे रहा है नीचे वीडियोस के, इस बटन पे आप क्लिक कीजिए और बन जाइए हमारे यूट्यूब सब्सक्राइबर। और इस तरह की अनलिमिटेड वीडियोस जो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं आपके एग्जामिनेशन के लिए, आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगी। चलिए तो शुरुआत करते हैं आज का सेशन, और जहां पर आज हम बात करेंगे कि फोर डिजिट का या फाइव डिजिट का अगर हमें कोई परफेक्ट स्क्वायर गिवन है तो उसका Square Root कैसे मात्र तीन सेकंड में फाइंड आउट करना है। बिल्कुल सर, देखिए यहां पर आपको एक टेबल नजर आ रही है, इस टेबल को हम समझेंगे और जब ये टेबल हमें समझ में आएगी तो क्वेश्चन का जो आंसर है वो मात्र तीन सेकंड में आएगा। बिल्कुल सर, कैसे, चलिए नजर डालते हैं। आप देख पा रहे हैं कि टेबल हमने जो लिखे बेसिकली कुछ नहीं है, यहाँ पे स्क्वायर लिखे हैं वन से लेकर टेन के। अगर समझे तो वन का स्क्वायर हो जाएगा हमारा वन, देखिए, एंड टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, देखिए वन का स्क्वायर हो जाएगा वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, एंड फोर का square is equal to sixteen, and five square is equal twenty five, and so on we have. देखिए स्क्वायर हम सभी को दस तक के स्क्वायर देखिए हम सभी को याद होते हैं। अब यहां से हम एक कंक्लूजन ड्रॉ करेंगे, वो कंक्लूजन कुछ इस तरीके से है। देखिए अब वन यहां पर भी दिखाई दे रहा है मुझे, वन यहां पर भी दिखाई दे रहा है, तो एक कंक्लूजन यहां पर निकल के आता है कि जो वन है वो किस किस के लास्ट में होता है, वन के और नाइन के लास्ट में होता है, राइट। वन जो है वन और नाइन के लास्ट में होगा। ऐसी अगर हम देखें जो फोर है वो किस किस के लास्ट में हो जाएगा, टू और एट के लास्ट में हो जाएगा, राइट। ऐसी अगर देखें सिक्स जो है टेबल से देख पाए तो सिक्स किस किस के लास्ट में, फोर का स्क्वायर और सिक्स के स्क्वायर के लास्ट में हमको सिक्स मिलता है। इतनी बात भी क्लियर है आपको। ऐसी अगर हम देखें जो नाइन है वो थ्री और सेवन के स्क्वायर के लास्ट में मिलता है हमको, राइट। और जो फाइव है वो हमें मिलेगा फाइव के स्क्वायर के लास्ट में। तो ये कंक्लूजन हमने ड्रॉ किया इस टेबल से, बस यही कंक्लूजन आपको अपने दिमाग में रखना है। यही ट्रिक है देखिए कि वन जो है वन नाइन के लास्ट में होगा, फोर टू एट के लास्ट में होगा, सिक्स फोर सिक्स के लास्ट में होगा, नाइन थ्री सेवन के लास्ट में होगा, एंड फाइव लास्ट में होगा सिर्फ फाइव के स्क्वायर के। अब कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है वो हम समझेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन आप देख भी पा रहे हैं, यहाँ पर एक बड़ा सा नंबर आपको दिखाई दे रहा है सिक्स डबल एट नाइन, ये परफेक्ट स्क्वायर है और हमें इसका Square Root फाइंड करना है तीन सेकंड में। कैसे, पहले समझेंगे फिर हम आप बताएंगे कि आप खुद देखेंगे कि आंसर बहुत जल्दी आएगा। सबसे पहली बात यहां पर देखिए नाइन किस किस के लास्ट में आता है। अभी हमने टेबल ड्रॉ करी थी, अगर पीछे अगर आप जाए तो नाइन हमने देखा था किस किस के लास्ट में आता है, नाइन आएगा थ्री और सेवन के लास्ट में, राइट। नाइन जो है वो आएगा तीन और सात के लास्ट में। इतनी बात क्लियर है सभी को, यानी जो भी आंसर होगा उसके लास्ट में या तो तीन होगा या फिर सात होगा, अभी कंफर्मेशन कुछ नहीं है सर, राइट। अब इसको आप कैंसिल कर दीजिए, पीछे से पेयरिंग किया हमने, दो नंबर काट दिए। हमारे पास सर यहां पर बचता है 68। देखिए यहां पर जो हमारे पास बचता है वो कितना बचता है, 68। अब हमें ये चेक करना है कि ये 68 किसके स्क्वायर के बीच में लाई करता है। क्या किया था, नाइन को चेक किया, नौ तीन और सात के बीच में, सॉरी नौ जो है तीन और सात के स्क्वायर के लास्ट में आता है तो उसे तीन सात लिख लिया, पेयरिंग करी तो काट दिया, 68 मिला। चेक करना है 68 किसके स्क्वायर के बीच में लाई करेगा, तो आप देखिए टेबल पर 68 मिलेगा, 8 का स्क्वायर 64 हुआ, 9 का स्क्वायर 81 हुआ, 68 इन्हीं के बीच में लाई कर रहा है। हमेशा सर छोटी वैल्यू हमको लेनी है, मतलब क्या है इस बात का, 8 का स्क्वायर 64 हुआ, 9 का स्क्वायर 81 हुआ, तो 9 हम नहीं लेंगे क्योंकि 9 जो है 81 वो इससे बड़ा हो जाएगा। तो हमेशा छोटी वैल्यू ले लें, छोटी वैल्यू अगर नजर डालें तो 8 का स्क्वायर कितना है, 64 है, 8 का स्क्वायर 64 है, तो हम इसको कंसीडर कर लेंगे यहां पर 8। देखिए हमने लेना हमेशा छोटी वैल्यू है, ध्यान रखिएगा, तो 8 ले लिया। अब इतना भी क्लियर हो गया कि या तो आंसर 83 है या तो आंसर 87 है। बहुत समझेगा, इंपॉर्टेंट चीज है, या तो आंसर 83 है या तो आंसर 87 है। कौन सा आंसर होगा ये कैसे डिसाइड करेंगे, अब इसका लॉजिक समझेगा कि आंसर वेदर 83 है 87 है, ये कैसे पता लगेगा। जो ये 8 हमें निकला था कैसे निकला था, फिर दोबारा बता रहे हैं, 68 देखा था, 68 का जो 68 चेक करना है किसके स्क्वायर के बीच में, तो 8 और 9 के, तो 8 और 9 में से हमेशा छोटी वैल्यू हमें कंसीडर करनी है, तो हमने 8 पिक कर लिया। 8 का जो सक्सेसर है वो 9 है, मल्टीप्लाई कीजिए कितना हो जाएगा 72, 8 9 जा 72। ये 72 चेक कीजिए कि इससे बड़ा है कि छोटा है, या ऐसे समझिए जो ये हमें मिलता है 68, हमें चेक करना है ये जो ये मल्टीपल निकल के आया इससे छोटा है कि बड़ा है। ध्यान से सुनिएगा, 68 अगर छोटा है इससे, क्या कहा हमने, 68 अगर छोटा है इससे तो छोटी वैल्यू आएगी, अगर ये नंबर इससे बड़ा होता तो बड़ी वैल्यू हम लेते। फॉर एग्जाम्पल कि ये तो श्योर था कि 8 तो हमें आएगा स्टार्टिंग में, यूनिट डिजिट क्या होगी इसी का हमें यहां पर निर्णय करना था, तो 8 तो आ गया, चेक किया मल्टीप्लीकेशन करके ये 72 मिला, ये 68 छोटा है 72 से, तो छोटा है तो इन दोनों में छोटी वैल्यू कौन सी है 3, तो छोटी वैल्यू हम लेंगे, यानी आंसर हो जाएगा 83। राइट। अभी भी कंफ्यूजन है शायद, काफी बच्चों को अभी भी कंफ्यूजन है कि सर एकदम से आंसर आ गया पता नहीं चला। तो चलिए एक क्वेश्चन और हम यहाँ पर समझाना चाहेंगे, और क्वेश्चन आपको दिखाई भी दे रहा है कि 4489, तो एक क्वेश्चन हम यहाँ पर लेंगे और समझाएंगे कि इस क्वेश्चन को भी सेम प्रोसीजर से हम फॉलो करेंगे, आंसर बहुत जल्दी आएगा। देखिए लास्ट में लिखा है नाइन, नाइन किस किस के लास्ट में आता है? फिर से वही बात, थ्री और सेवन के लास्ट में। इस एग्जाम्पल को मैं कोरिलेट करूंगा पहले वाले से, तो ध्यान से देखिएगा। नाइन जो है वो थ्री और सेवन के लास्ट में आएगा, नाइन जो है वो थ्री और सेवन के लास्ट में आएगा। तो बेसिकली हमें करना क्या है, देखिए यहां पर नाइन आएगा थ्री और सेवन के लास्ट में, समझिए नाइन मिला हमको थ्री और सेवन के लास्ट में। पेयरिंग हमने किया, इसको हमने काट दिया, यही किया था हमने। हमारे पास में बचा 44, हमारे पास में कितना बचा? 44 हमारे पास में बचा। अब 44 को चेक करना है किसके स्क्वायर के बीच में लाई कर रहा है। तो 44 की अगर हम बात करें तो 6 का स्क्वायर 36 है और 7 का स्क्वायर 49, यानी 6 और 7 के स्क्वायर के बीच में लाई कर रहा है, राइट। 6 और 7 के स्क्वायर के बीच में लाई कर रहा है, लेकिन लेना छोटा वाला है तो मतलब 7 तो हम नहीं ले सकते, हम क्या लेंगे यहाँ पर 6 हम लोग यहाँ पे कंसिडर करेंगे। तो हमने क्या किया, 6 ले लिया, क्योंकि 6 का स्क्वायर 36 है और 7 का स्क्वायर 49 है, 7 आप नहीं ले सकते, मैंने बताया कि छोटी वैल्यू आपको लेनी है। अब ये भी क्लियर है कि आंसर 63 होगा या फिर आंसर 67 होगा, राइट। तो कौन सा आंसर होगा? 6 का एक सक्सेसर लिया हमने, वो कितना हो जाएगा 7, तो 7 6 होता है 42, राइट। ये स्टेप क्लियर है सभी को कि कैसे किया मल्टीप्लाई, 6 7 जा 42 हो गया, ठीक। अब चेक करना था ये 44 इससे छोटा है कि बड़ा है, समझिएगा 44 छोटा है कि बड़ा है। वहां पर 68 72 से छोटा था तो छोटी वैल्यू ली थी हमने। यहां पर देखिए 44 जो है 42 से बड़ा है तो बड़ी वैल्यू आएगी, मतलब ये 6 तो आएगा ही आएगा स्टार्टिंग में, लास्ट डिजिट क्या होगी हमें यही तो डिसाइड करना था। तो ये बड़ा है क्योंकि तो बड़ी वैल्यू हम लेंगे, तो यानी आंसर हो जाएगा 67, राइट। स्टिल कंफ्यूजन, चलिए परेशान मत होइए, अगर अभी भी कंफ्यूजन है तो एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन इनफैक्ट हम यहां पर और ले लेंगे और आपको समझाएंगे अच्छे से। तो अभी जो लोग नहीं समझ पाए हैं तो वो ध्यान से देखिएगा अगला क्वेश्चन कि अगले क्वेश्चन में क्वेश्चन में सेम कंसेप्ट है और आंसर तीन सेकंड में आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें यहां पर तो हम देख पा रहे हैं कि नेक्स्ट नंबर जो लिखा है वो लिखा है फाइव डबल सेवन सिक्स, बिल्कुल फाइव डबल सेवन सिक्स का हमें Square Root निकालना है। लास्ट में कितना है सर? लास्ट में है छह, छह किसके लास्ट में होगा? फोर और सिक्स के। छह होता है हमेशा चार और छह के लास्ट में। इतना क्लियर है सभी को? पेयरिंग किया हमने, इसको काट दिया, राइट। 57 हमको यहां से मिलता है। अब ये तो क्लियर है कि लास्ट में फोर और सिक्स में से एक नंबर होगा, कौन सा होगा अभी हमें नहीं पता। 56 चेक कीजिए किसके स्क्वायर के नजदीक पड़ रहा है। हम देखें सेवन का स्क्वायर 49, एट का स्क्वायर 64, यानी सेवन एट के बीच में लाई करेगा। लेना छोटी वैल्यू है तो हमने ले लिया सेवन।
राइट, क्योंकि सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन छोटा है इससे, राइट। मल्टीप्लाई कीजिए इसके सक्सेसर से, कितना हो जाएगा 56। इतना यही स्टेप कर रहे थे हम, सेम स्टेप है। सक्सेसर से मल्टीप्लाई किया 56 हो गया। अब इसको इससे चेक कीजिए, इसको इससे चेक किया तो 57 बड़ा है किससे, 56 से। तो मैंने क्या कहा था, जब ये बड़ा होगा इससे तो बड़ी वाली वैल्यू, ये इससे छोटा होगा तो छोटी वाली वैल्यू। तो सेवन तो आएगा ही आएगा, जो ये सेवन हमने लिया था यही सेवन, तो ये तो आएगा ही आएगा। इसके लास्ट में कौन सा आएगा कि ये बड़ा है इससे तो बड़ी वैल्यू, मतलब आंसर 76। ऑल राइट, अगर अभी भी कंफ्यूजन है तो चलिए एक क्वेश्चन और मैं लूंगा, तो जो जिनको अभी तक नहीं समझ में आया तो इस क्वेश्चन जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको ध्यान से देखेगा। आई होप कि आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में पूरी बातें क्लियर हो जाएंगी कि हम कैसे कैसे चीजों को लेके आ रहे हैं। चलिए तो एक क्वेश्चन और यहाँ पर ले लें, फिर हम बात करेंगे आपके लिए कुछ पांच डिजिट के नंबर्स की। थ्री एट डबल फोर, बहुत छोटा सा एग्जाम्पल लिया है थ्री एट डबल फोर समझाने के लिए कि जिन लोगों को अभी तक भी नहीं समझ में आया है वो इस क्वेश्चन के माध्यम से समझ पाए। सेम चीज है, लास्ट में कितना है चार, चार किस किस के लास्ट में होता है देखिए टू और एट के लास्ट में। पेयरिंग किया, पीछे से काट दिया, कितना मिलेगा थर्टी एट, राइट, थर्टी एट मिलेगा। चेक करो थर्टी एट किसके स्क्वायर के नजदीक है, सिक्स और सेवन, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन। बड़ा नहीं लेना है, छोटा लेना है, तो मतलब कौन सा लिया हमने, छह ले लिया, राइट, हमने क्या ले लिया, छह ले लिया। तो ये तो कंफर्म है कि सिक्सटी टू आंसर होगा या सिक्सटी एट होगा, इन दोनों में से एक आंसर है, क्योंकि छह मिल गया, लास्ट में दो आठ में से एक आना है, तो या तो सिक्सटी टू या सिक्सटी एट। ये बात क्लियर है सभी को, कौन सा होगा ये डिसाइड करना है। तो उसके लिए क्या करते हैं, इसके सक्सेसर से मल्टीप्लाई कीजिए, कितना हो जाएगा सेवन सिक्स फोर्टी टू, राइट। अब चेक कीजिए थर्टी एट से फोर्टी टू को चेक कीजिए, यहां पर जब यहां पर आप चेक करेंगे देखिए थर्टी एट हुआ और ये कितना था हमारा फोर्टी टू था। इन दोनों में कौन बड़ा है, क्योंकि ये बड़ा है, मेरी बात समझिएगा, इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए थर्टी एट इसकी जब हमने सक्सेसर से मल्टीप्लाई करी, सिक्स का कितना हुआ सेवन हुआ तो फोर्टी टू मिला। थर्टी एट जो मिला था, थर्टी एट क्योंकि छोटा है इससे, इंपॉर्टेंट चीज है, देखिए ये छोटा है, जब स्मॉलर होगा तो we will take smaller value and if this is greater than this one so we will take the greater value. तो thirty eight is smaller than in forty two, so we will take the smaller value, so our answer will be sixty two. तो आई होप कि जिन लोगों को अभी तक नहीं समझ में आया है अब इस क्वेश्चन के माध्यम से समझ में आ गया होगा। तो चलिए, अगर आपको ये चारों एग्जाम्पल अच्छे से क्लियर होगा और आप देख पा रहे हैं कि चार डिजिट का कोई भी परफेक्ट स्क्वायर अगर आपको गिवन है तो क्या आप तीन सेकंड में फाइंड आउट कर पाएंगे? तो चलिए इस बात को कैसे प्रूव किया जाए, तो हमने आपके लिए क्वेश्चन रखा है, आप जल्दी से इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए।
जल्दी से इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए और इसका आंसर जो है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि सर इस क्वेश्चन का आंसर ये है। इतनी बात क्लियर है सभी को? तो हम देखेंगे कि कितने लोगों का ये आंसर हमें देखने को मिलता है। तो अगर मैक्सिमम लोगों का इसमें आंसर हमें देखने को मिला तो इसका मतलब ये कि ये आपका आज का जो लेक्चर है आपको बहुत ही अच्छा लगा और आपको ये चीज समझ में आई। चलिए अब बात करते हैं कुछ पांच डिजिट के नंबर की। पांच डिजिट का नंबर आपको बोर्ड पर दिखाई दे रहा है, तो इसको कैसे सॉल्व करना है। देखिए अप्रोच हमारी बिल्कुल सेम है जैसा कि हमने किया था चार डिजिट में। क्या करेंगे देखिए सेम चीज है, समझिएगा इंपॉर्टेंट चीज है। लास्ट में देखिए यहां पर लास्ट में कितना है, लास्ट में है चार, तो चार किस किस के लास्ट में होगा, टू और एट के। इतनी बात क्लियर है सभी को। लास्ट में है चार, चार किस किस के लास्ट में होगा, टू और एट के। अब देखिए पेयरिंग हमने करा तो ये नंबर हमने कैंसिल कर दिया, तो हमें यहां से मिला one two five, right. Same approach है, कुछ भी चेंजेस नहीं है। 44 हमने कैंसिल किया, दो नंबर की पेयरिंग करके काट दिया, तो यहां से हमको मिला 125। चेक कीजिए 125 किसके स्क्वायर के नजदीक होगा। अब देखिए यहां पर और देखना पड़ेगा हमको, 125 जो नजदीक होगा, अगर हम देखें 11 का स्क्वायर हमारा होता है कितना, 121, राइट, एंड 12 का स्क्वायर कितना होता है, 144। तो हम देखेंगे कि 125 जो है वो 11 12 के बीच में है, क्योंकि लेना छोटा वाला है तो हम यहाँ पे 11 पिक कर लेंगे, राइट, क्योंकि 11 का स्क्वायर 121 है, छोटा है इससे। लोअर वैल्यू हमेशा you have to consider. 11 हमने पिक किया तो अब ये भी कंफर्म है कि जो आंसर हमारा होगा या तो 112 होगा या फिर आंसर 118 होगा, क्योंकि लास्ट में दो आठ ही आना चाहिए। अब कौन होगा इसमें, तो क्या करेंगे, हमेशा मल्टीप्लाई करते हैं इसके सक्सेसर से। 11 इंटू अगर आप 12 किए, यहां से कितना मिलेगा, देखिए 132, राइट। यहां से इन दोनों की जब मल्टीप्लाई आप करोगे तो आपको मिलेगा 132। और हम देखेंगे कि इन दोनों में फिर वही चीज है कि ये इन दोनों में कौन बड़ा है। देखिए 125 जो है छोटा है इससे, तो जब छोटा होगा तो smaller value you have to take, so 11 तो आएगा ही, तो लास्ट में कितना आ जाएगा 2, आंसर कितना हो गया 112। इतनी बात क्लियर है, कुछ नहीं करना, यहां पर बस नंबर्स बढ़ जाएंगे। अभी हम 10 तक दे रहे थे, यहां पे 11 12 13 से लेकर 20 तक आपके नंबर्स आपको आएंगे। कंसेप्ट बिल्कुल सेम है, कंसेप्ट में कोई चेंज नहीं है, बस आपको ये चेक करना है कि बड़ा नंबर किसके स्क्वायर के नजदीक पड़ेगा। अगर अभी भी कंफ्यूजन है पांच डिजिट में तो एक एग्जांपल हम और ले लें और इस एग्जांपल में भी आपको पूरी बात समझ में आएगी। चलिए एग्जांपल आपके सामने देखिए ये रहा 11881, इसका हमें Square Root निकालना है, तो लास्ट में कितना है वन, वन किस किस के लास्ट में होगा, वन और नाइन के। इतनी बात क्लियर है कि यानी जो भी आंसर होगा उसके लास्ट में वन और नाइन होगा। तो पेयरिंग कीजिए, पीछे से इसे काट दीजिए, कितना मिला 118 मिला। 118 जब हमको यहां पर मिला तो हमें चेक करना है 118 किसके स्क्वायर के नजदीक होगा। देखिए 10 का स्क्वायर होगा 100, 11 का स्क्वायर 121। देखिए 10 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा, और 11 का स्क्वायर हो जाएगा 121, क्योंकि लेना छोटा वाला है 121 हम नहीं ले सकते क्योंकि बड़ा हो जाएगा, तो 11 नहीं ले सकते हम, 10 यहां पर ले लेंगे। तो अब ये बात भी क्लियर है कि 10 हमें मिल गया, तो लास्ट में 1 और 9 में से एक आएगा, यानी आंसर या तो 101 या तो आंसर 109।
यही मतलब है। अब कैसे पता लगेगा? वही सेम चीज इसके सक्सेसर से मल्टीप्लाई कीजिए तो आपको मिलेगा 110। 10 इंटू ग्यारह कितना हो जाएगा? 110। अब ये नंबर चेक करना है, ये बड़ा है इससे कि छोटा है? बड़ा है, दिखाई दे रहा है 118 बड़ा है 1110 से, और जब बड़ा होगा तो बड़ी वाली वैल्यू मतलब 10 था ही और 9 और लगा दीजिए, आंसर कितना हो गया 109। तो हमने आज देखा कि 4 डिजिट के 5 डिजिट के नंबर हैं, उनको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो इस तरह से आपके लिए एक क्वेश्चन जो है 5 डिजिट का भी होमवर्क है, आपको इसको सॉल्व करना है, उसका जो आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में नीचे टाइप करना है। एक हमने 4 डिजिट का दिया था, एक ये 5 डिजिट का है, तो आपको कमेंट बॉक्स में जाके इसके दोनों के आंसर टाइप करने हैं। अगर, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप हमें लाइक कीजिए और इस वीडियोस को मैक्सिमम लोगों को शेयर कीजिए और अपना कमेंट देना मत भूलिएगा। एक बार क्वेश्चन नोट कर लीजिए। चलिए, तो इसी के साथ जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। जिन लोगों ने सब्सक्रिप्शन नहीं किया है तो फिर से हम कहना चाहेंगे कि इस बटन पर क्लिक कीजिए और बन जाइए हमारे यूट्यूब सब्सक्राइबर। इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों को शेयर कीजिए और वीडियोस पे एक लाइक तो बनता ही है sir. Thank you so much for watching us. At last, your success is our success. Thank you.